हेलो एवरीबॉडी, प्रोबेबिलिटी कर रहे हैं हम लोग और आज एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट करेंगे which is known as Binomial Probability Distribution, और इसको बर्नौली ट्रायल्स भी बोलते हैं। तो उस पर क्वेश्चंस करेंगे, क्या होता है बर्नौली ट्रायल्स या Binomial Probability Distribution, देखते हैं। Binomial Probability Distribution को एक एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए आप एक गेम खेल रहे हो, लेट्स से आप जो है कॉइन जो है टॉस कर रहे हो, ठीक है। अच्छा, कॉइन टॉस करने में आपको पता है या तो हेड आएगा या टेल आएगा, और हम ये बोल रहे हैं कि भाई हेड आना आपकी सक्सेस है और टेल आना आपका, अ, हार है, ठीक है। तो you lose if you get a tail and you are successful if you get a head. अब मान लीजिए आपने तीन बार जो है हेड को, आपको ये चाहते हो, तीन बार आपने सिक्का उछाला और उसमें से दो बार हेड आया और एक बार टेल आया, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी सी बात हुई जो हमने पीएनसी में भी सीखा था कि भाई तीन चीजें हैं आपके पास और उसमें से दो अलाइक हैं, तो उसका अरेंजमेंट, ठीक है। तो ये, और इसको क्या बोलते हैं, थ्री सी टू, राइट। ऐसे ही अगर आपके पास पाँच बार आपने सिक्का उछाला होता और आप कहते कि भाई तीन बार हेड आएगा और दो बार आपका टेल आ जाएगा, तो तब हम सक्सेस मानेंगे। तो अब आपके पास क्या आ जाता, तब आपने फाइव टाइम्स अगर कॉइन किया तो फाइव सी थ्री। ये तो अरेंजमेंट है, है ना। लेकिन अब उसके बाद प्रोबेबिलिटी कि भाई आपके पास हेड आया और हेड आने की प्रोबेबिलिटी हाफ है, लेट्स से फाइव में अगर आपने तीन बार हेड आया और टेल आने की प्रोबेबिलिटी भी क्योंकि आपकी हाफ है तो वहाँ पे टू आ गया। तो बेसिकली हो क्या रहा है कि अगर आप कोई गेम खेल रहे हो उसमें अगर आपके जीतने के चांसेस पी हैं और उसके हारने के चांसेस आपके अगर क्यू हैं तो ये एप्लीकेबल होगा। और <clears throat> ये फॉर्मूला बहुत सिंपल सा है, आप आराम से लिख सकते हैं, NCR P to the power R into Q to the power N minus R. अच्छा भाई, ये मत सोचना कि ड्रॉ भी हुआ होगा, ठीक है, ड्रॉ को हम इंक्लूड नहीं कर रहे हैं यहाँ पे। गेम या तो हारोगे या जीतोगे, बस यही हो रहा है, ठीक है। अभी आप क्वेश्चंस लेते हैं, उसके बाद आपको और बेटर क्लैरिटी आ जाएगी। अब क्वेश्चन देखिए, hundred identical coins each falling heads with probability P, यानी कि सक्सेस की प्रोबेबिलिटी है ना, हेड आने की probability P, are tossed once. If the probability of 50 coins showing up heads, आप पहले देखिए इसको अगले पार्ट को बाद में पढ़ते हैं। 50 कॉइन्स शोइंग अप हेड्स, तो पहले आपने आपके पास नंबर ऑफ कॉइन्स कितने, एन यानी कि 100 है, ठीक है, और आपको उसमें से सी यानी कि, आ, मतलब उसको जो 50 कॉइन्स हैं उस पे हेड आना चाहिए, तो और टेल आने की प्रोबेबिलिटी फिर कितनी होगी, वन बाई पी होगी, ये तो क्लियर है, है ना भाई, हेड और टेल दो ही चीजें होती हैं तो दोनों मिलके पूरा सैंपल स्पेस बन जाता है आपका, तो वन माइनस पी आपकी टेल आने की प्रोबेबिलिटी होगी। तो Binomial Distribution के हिसाब से हंड्रेड सी फिफ्टी और P to the power fifty into one minus, ये क्यू है, ठीक है ना, क्यू की जगह वन माइनस पी लिख रहे हैं हम, one minus P to the power fifty. अब अगले पार्ट में आते हैं और इसने कहा कि this is same as probability of 51 coins showing head, यानी कि 50 आने की प्रोबेबिलिटी और 51 हेड्स आने की प्रोबेबिलिटी सेम है। तो अब 51 हेड आने की प्रोबेबिलिटी कैसे आएगी, 100 C 51 P to the power 51 and 1 minus P to the power 49, ठीक है ना। अगर <clears throat> पी आर बार आ रहा है तो क्यू जो है एन माइनस आर बार आ रहा था, है ना। तो सेम वे यहाँ पे भी अगर ये 51 है, अब दोनों का सम आप देखो 51 प्लस 49 100 बन रहा है। बस अब कुछ नहीं करना, ये तो नॉर्मल सिंपल सॉल्यूशंस हैं जो आपने खूब किए हुए हैं, है ना, तो उसको कर लेते हैं। चलिए, factorial 100 over factorial 50 into factorial 50 into p to the power 50 into 1 minus p to the power 50 is equal to factorial 100 over factorial 1 into factorial 49 p to the power 51 into 1 minus p to the power 49. Factorial 100, ये थोड़ा सा इसने घुमा दिया, ठीक है। तो फैक्टोरियल 100 से फैक्टोरियल 100 कैंसिल हुआ हमारा, p की पावर 50 से ये p की पावर 51 को कैंसिल करेंगे तो एक p आपके पास बच जाएगा, तो ये आ गया। और यहाँ से 1 minus p to the power 49 है, यहाँ से 50 है, तो एक 1 माइनस पी बच जाएगा आपके पास। और साथ में अगर फैक्टोरियल 51 को मैं ब्रेक करूँ तो 51 इंटू 50 बचेगा, फैक्टोरियल होगा, तो यहाँ से 51 बन जाएगा और यहाँ से 50 बच जाएगा आपके पास। ये सिंपल कैलकुलेशंस हैं तो आप जानते ही हैं करना। तो अब हमारे पास जो सिचुएशन बची वो बची 1 माइनस पी यहाँ से बचा डिवाइडेड बाय 50 is equal to P over 51। ये हमारे पास कैलकुलेशन है, तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, P मिल जाएगा हमें। तो 51 minus 51 P is equal to 50p. That means 51 is equal to 101p. That means P is equal to 51 over 101. ये आपका आंसर। अब ये क्वेश्चन है आपके पास, a pair of dice thrown 6 times getting a doublet is considered a success. मतलब आपने पेयर ऑफ डाइस 6 बार आपने रोल किया और आपको डबलेट चाहिए, तो डबलेट आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है भाई? डबलेट कैसे आता है हमारे पास, हम तो पहले ये समझ लें, है ना, ये तो पता ही है वैसे आप लोगों को, 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 और 6 6, ये हमारे पास डबलेट है। तो हमारी डबलेट आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, प्रोबेबिलिटी ऑफ डबलेट, तो सिक्स ओवर थर्टी सिक्स यानी कि वन ओवर सिक्स। तो डबलेट ना आने की प्रोबेबिलिटी, यानी कि अब देखिए सक्सेस की प्रोबेबिलिटी है ना, डबलेट को कंसीडर्ड एज अ सक्सेस, तो हमारा जो Binomial Distribution हुआ उसके हिसाब से <clears throat> हमारी जो P हो गई, probability of success is one by six, okay. और डबलेट ना आने की प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई फिर, यानी कि प्रोबेबिलिटी ऑफ फेलियर जो हमारा Q था वहां पे वो आ गया वन माइनस वन बाई सिक्स यानी कि फाइव बाई सिक्स। और अब आपने क्योंकि 6 बार कॉइन किया था टॉस, तो सॉरी, पेयर ऑफ डाइस 6 बार रोल किया था, तो n is equal to हमारे पास 6 हो गया। और नो सक्सेस की बात कर रहा है अब ये, नो सक्सेस फर्स्ट पार्ट में कह रहा है, यानी कि r is equal to 0 कह रहा है। तो लगाओ Binomial Distribution, तो क्या होगा, n c zero, first part की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, एन सी जीरो क्योंकि जीरो सक्सेस चाहिए आपको, ठीक, into one by six to the power zero into five by six to the power six. तो अब आपको पता है एन सी जीरो वन, ये वन और five by six to the power six आपका आंसर हो गया। अच्छा, ये आप वैसे भी देख सकते थे, अगर Binomial Distribution नहीं भी लगाते तो भी हो जाता ना। नो सक्सेस यानी कि हर बार जो है कुछ और आ रहा है डबलेट के अलावा, तो आप वैसे भी कर सकते थे भाई, पहली बार किया फाइव बाई सिक्स प्रोबेबिलिटी आया, कुछ और आया, फिर दूसरी बार किया फिर से फाइव बाई सिक्स, तो ऐसे करते करते आप 6 बार कर लेते, तो यहाँ से भी आपके पास five by six to the power six ही आना था। लेकिन हम क्योंकि Binomial Distribution पे बात कर रहे हैं तो इसीलिए हमने कहा कि भाई ये फॉर्मूला जरा लगा लिया जाए। ओके, अब कह रहा है कि भी एग्जैक्टली वन सक्सेस अब एग्जैक्टली वन सक्सेस का मतलब फिर से आप समझ ही सकते हैं कि मैं, मैं यहीं पे कर देता हूँ सेकंड पार्ट। तो एग्जैक्टली वन सक्सेस का मतलब ये हो गया कि अब आर जो है आपका वन हो गया, n is equal to six है, पी और क्यू आपको पता ही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, six C one one by six to the power one and five by six to the power five, ये आपका आंसर आएगा। तो इस तरीके से देखो बहुत आसान है Binomial Distribution, है ना। अब तीसरा पार्ट कह रहा है at least one success. At least one success का मतलब वन माइनस नो सक्सेस कर देते हैं हम, तो ये तो बहुत ही आसान हो गया है ना। एटलीस्ट वन सक्सेस का मतलब तो one minus no success five by six to the power, और नो सक्सेस तो हमने फर्स्ट पार्ट में निकाल ही लिया है। अब ये कह रहे हैं एट मोस्ट वन सक्सेस, ज्यादा से ज्यादा वन सक्सेस, यानी कि या तो एक बार सक्सेस हो जाए और या फिर नो सक्सेस हो, तो ये तो हमारे पास ऑलरेडी निकल चुके हैं। नो सक्सेस के लिए हमारे पास ये है और एग्जैक्टली वन सक्सेस के लिए ये वाला हमने निकाल लिया था। तो इन दोनों को आप ऐड कर लेना, फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट का आंसर जब आप ऐड कर लोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो बिल्कुल सिंपल है। अब जरा ये क्वेश्चन देखिए, a coin is twice as likely to land heads than tails, यानी कि हेड आने की जो चांसेस हैं वो डबल हैं टेल्स आने से। तो इसका मतलब क्या हुआ, पहले तो इसी को सॉल्व कर लेते हैं। तो हेड आने की मान लेते हैं हम ए मान लें, ठीक है, आ, या प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ टेल अगर मैं ये कह दूँ कि वन बाई, अ, अल्फा है, चलो ऐसा मान लेते हैं, अल्फा मान लेते हैं, और प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड्स तो क्या हो जाएगी फिर, वो हो जाएगी टू अल्फा क्योंकि डबल है, और alpha plus two alpha is equal to one होगा क्योंकि या तो हेड आ रहा होगा या टेल आ रहा होगा। तो इसका मतलब alpha is equal to one by three हो गया और two alpha is equal to two by three हो गया, यानी कि प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड जो है, यहाँ पे लिख लेते हैं, प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड हो गई two by three and probability of tail हो गई हमारी वन बाई थ्री। तो ये तो हमने यहाँ पे सॉर्ट आउट कर लिया। अब क्या है, in a sequence of five toss find the probability that the third head occurs on the fifth toss, यानी कि आपने पाँच बार टॉस किया और जो थर्ड हेड है वो फिफ्थ टॉस में आए, तो इसका मतलब ये हुआ कि पहले चार टॉस में दो हेड आ गए होंगे, ठीक है। तो अब ऐसा मान लेते हैं पहला का, पहला टॉस, दूसरा टॉस, तीसरा, चौथा और पांचवा। पांचवे में तो मुझे हेड चाहिए। चलिए जी, इससे पहले चार में क्या हो सकता है भाई, हो सकता है कि पहले ही दो हेड आ गए हों पहली बार में, उसके बाद दो टेल आ गए हों, या और भी वेरिएशंस हो सकते हैं ना। तो ये चीज क्या हुई, यहाँ पे फिर से वही बात होगी, फोर आपने टॉस किए जिसमें से दो अलाइक हैं, है ना, फोर चार चीजों का अरेंजमेंट, तो फैक्टोरियल टू और फैक्टोरियल टू, ये वही बात हो गई। तो यहाँ पे हम पहले Binomial Distribution लगा देते हैं, क्योंकि ये तो वही चीज आ गई हमारी Binomial Distribution वाली। तो फर्स्ट फोर टॉस के लिए क्या होगा, फोर सी टू, और उसके बाद प्रोबेबिलिटी ऑफ उसमें हेड यानी कि सक्सेस की प्रोबेबिलिटी क्यों इतनी टू बाई थ्री थी, और उसकी power two into probability of tail यानी कि हेड ना आने की हेड की प्रोबेबिलिटी, और वो भी पावर टू हो जाएगा। तो ये तो हमारा फर्स्ट फोर का हो गया। अब फर्स्ट फिफ्थ में क्या होगा, मतलब फिफ्थ टॉस में क्या होगा, फिफ्थ टॉस में आपके पास हेड आना चाहिए, तो उसके बाद उसकी प्रोबेबिलिटी से और मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये आपका आंसर हो जाएगा भाई। अब जरा ये क्वेश्चन देखिए, a pair of dice is thrown independently three times, the probability of getting a score of nine exactly twice is. तो तीन बार आपने पेयर ऑफ डाइस थ्रो किया, तो सबसे पहली बात तो एन कितना हो गया हमारे पास, थ्री हो गया, है ना, ये तो क्लियर हो गया। और उसके बाद प्रोबेबिलिटी
Score nine.
Nine score कैसे आ सकता है आपके पास, थ्री सिक्स सिक्स थ्री, ठीक है, और फोर फाइव और फाइव फोर। तो और यही चार तरीके फेवरेबल कंडीशंस हैं जब आपके पास स्कोर नाइन आएगा, है ना। तो स्कोर नाइन यहाँ पे लिख देता हूँ, चलिए स्कोर नाइन कैसे आ रहा है, ठीक। तो यानी कि प्रोबेबिलिटी ऑफ स्कोर नाइन वो कितनी हो गई, फोर बाई थर्टी सिक्स या वन बाई नाइन। तो हेड आने, सॉरी नाइन आने की सम नाइन आने की प्रोबेबिलिटी हो गई वन बाई नाइन। तो नाइन ना आने की प्रोबेबिलिटी Binomial Distribution में क्या क्यू क्या है, ना आने की प्रोबेबिलिटी, राइट। तो वो कितनी हो जाएगी फिर हमारे पास, वो एट बाई नाइन हो जाएगी, है ना। वन माइनस वन बाई नाइन करोगे तो एट बाई नाइन हो जाएगी। अब इसने कहा कि जब आपने तीन बार टॉस किया तो एग्जैक्टली दो बार नाइन आना, सम नाइन आना चाहिए, तो यानी कि आर कितना हो गया, टू हो गया। अप्लाई करो Binomial Distribution, तो क्या हो गया आपके पास, एक बार लिख देता हूं चलो, N C R P to the power R Q to the power N minus R, यानी कि three C two probability of success is one by nine तो ये हो गया one by nine to the power two और ना आने की एट बाई नाइन, और तो वो बचा थ्री माइनस टू वन बचा। ये हमें सॉल्व करना है। तो <clears throat> कितना हो गया भाई ये थ्री सी टू तो होता है three, one by nine into one by nine is one by eighty one into eight by nine. ये आपकी सिचुएशन हो गई। तो ये हो गया eight over two four three, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट है। अब देखो कितना इजी क्वेश्चन था ये, है ना। अगर आपको Binomial Distribution समझ में आता है तो बहुत ही आसान है। और ये क्वेश्चन एक्चुअली में जेईई में पूछा गया 2007 में। ऐसे क्वेश्चन, इतने सिंपल क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं जेईई के अंदर। आप JEE mains के लिए तो आप बिल्कुल फिट है। अगर आपको ये बेसिक समझ में आ रहा है कि Binomial Distribution क्या होता है तो आई कैन गारंटी यू कि आप बढ़िया स्कोर करने वाले हैं प्रोबेबिलिटी में। अब जरा ये क्वेश्चन देखिए, multiple choice examination has 5 questions, each question has 3 different answers of which exactly one correct. 3 answer हैं, एक करेक्ट है, यानी कि अगर आपको सही करना है तो उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई वन बाई थ्री, और गलत करना है यानी कि अनसक्सेसफुल होना है तो उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई आपके पास टू बाई थ्री। यहां तक क्लियर। अब इसने कहा कि 5 बार उसको, सॉरी, 5 क्वेश्चंस हैं, ठीक है, तो इसका मतलब 5 क्वेश्चंस हैं तो एन कितना हो गया हमारे पास 5। और इसके और बोल रहा है कि probability of student will get 4 और मोर करेक्ट आंसर, यानी कि या तो 4 और या तो पांचों ही सही हो। 4 और मोर का मतलब या तो 4 या 5। तो एक बार तो आर हो गया आपका 4 और दूसरी बार आर हो गया 5। सिंपल, दोनों को ऐड करना है तो आपकी प्रोबेबिलिटी क्या आ जाएगी, probability of R is equal to 4 plus probability of R is equal to 5। लगाइए जी Binomial Distribution, five C four, success की प्रोबेबिलिटी है वन बाई थ्री तो पावर 4, फेलियर की प्रोबेबिलिटी है टू बाई थ्री तो पावर 1, प्लस यहां पे तो फाइव सी फाइव ही है और सक्सेस सारा का सारा चाहिए तो one by three to the power five और two by three to the power zero. Solve करिए, आंसर निकालिए। और मैं इनफैक्ट आपको इसमें ऑप्शन लिखने भूल गया तो वो ऑप्शंस भी मैं लिख देता हूं यहां पे। तो चलो ऑप्शन क्या निकलना है, पहले ऑप्शन ही देते हैं, इन द मीन टाइम आप सॉल्व करो, ठीक। तो मैं आप तब तक आपको आंसर्स दे रहा हूं इसके।
तो ये है 17 over three to the power five, thirteen over three to the power five, eleven over three to the power five और ten over three to the power five. अब आपको देखो पहले ऑप्शन देखते आपको समझ में आ गया कि डिनोमिनेटर तो भैया three to the power five ही बनने वाला है और वो बनेगा भी, दिख रहा है यहाँ से। तो चलो जी इसको सॉल्व कर देते हैं फर्दर। तो फाइव सी फोर तो फाइव होता है, वन बाई थ्री की पावर फोर और वन बाई थ्री एक और है उसकी पावर वन है, तो ऊपर आ गया आपके पास वन इंटू टू और three to the power five plus five C five one और ऊपर आ गया one over three to the power five. तो ten plus one eleven over three to the five power five आपका आंसर आ गया, यानी कि ऑप्शन सी इज करेक्ट। अब आप देखो कितना इजी क्वेश्चन है, ठीक, लेकिन ये इजी तो है पर क्वेश्चन पूछा जाता है, पूछा गया JEE mains 2013। तो I am sure इसको देख के आपको खुशी हो रही होगी, वाओ ऐसा क्वेश्चन हमारे को मिल जाए तो हम तो बस सेकंड्स में काम कर देंगे उसको, है ना। अब जरा एक क्वेश्चन देखिए, in a Binomial Distribution B और ब्रैकेट में लिखा है एन, यानी कि नंबर ऑफ ट्रायल्स आपके एन होंगे और प्रोबेबिलिटी इज वन बाई फोर, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ पी मतलब probability of success is one by four, क्योंकि Binomial Distribution में पी को हम यूज ही करते हैं सक्सेस के ट्रायल के रूप में, ठीक है। If the probability of at least one success is greater than और equal to nine by ten, then R is greater than, ये चार ऑप्शंस हैं आपके पास। तो इसने कहा कि probability of at least one success, at least one success को हम हमेशा क्या करते हैं, वन माइनस फेलियर या वन माइनस नो सक्सेस, ठीक है। तो एटलीस्ट वन सक्सेस का मतलब तो ये हो गया, तो यानी कि हमें क्या चाहिए, one minus probability of success, यानी कि नॉन सक्सेस, यानी R is equal to zero, कहीं कोई सक्सेस नहीं हुई, ये चीज हमें दे रखी है और इसको बोल रहा है कि नाइन बाई टेन से ग्रेटर देन और इक्वल टू है नाइन बाई टेन। तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं अब, तो ग्रेटर देन इक्वल टू है नाइन बाई टेन, तो इसको हम सॉल्व करते हैं। तो अब हमें Binomial Distribution लगाना है, तो लगाते हैं भाई। तो one minus Binomial Distribution number है एन सी आर, हमें जीरो रखना है, सक्सेस की है वन की है वन बाई फोर, तो उसकी पावर हो गई जीरो, और नॉन सक्सेस यानी कि फेलियर की Probability कितनी होगी, थ्री बाई फोर हो जाएगी, और वो तो फिर एन हो जाएगी। And this everything is given as greater than equal to nine by ten. इसको हमें सॉल्व कर लेना है, तो करिए जी सॉल्व। तो इसको हम nine by ten positive number है, इधर आ गया और इसको उधर भेज देते हैं, तो एन सी जीरो तो वन ही होता है, एन सी जीरो आपका हो गया। तो ये हमारे पास बनेगा एन सी जीरो वन हो गया, वन बाई फोर ये भी जीरो हो गया, तो यानी कि उधर जो गया वो बना three to the three upon four to the power n. All right, तो one over ten is greater than three by four to the power n. इसको हमें सॉल्व करना है, तो एक काम करते हैं भाई, लॉग ले लेते हैं, या इसको मैं थोड़ा सा और आराम से लिख लेता हूँ, three by four to the power n is less than equal to one by ten. अब जरा लॉग ले लेते हैं, तो लॉग यहाँ पे लिख रहा हूँ, जब मैं लॉग लूँगा तो क्या आ जाएगा, दोनों तरफ बेस टेन लूँगा, क्योंकि देखो आंसर्स में जितने भी ऑप्शंस हैं वो बेस टेन है, तो n into log of base ten three over four is less than equal to log of base ten one over ten. ये मैंने कर लिया, तो इसका मतलब ये हो गया कि n into log of three minus log of four, of course base ten चल रहा है यहाँ पे, और लेस देन इक्वल टू, अच्छा ये देखो ये वन बाई टेन है तो ये माइनस ऑफ ये हो जाएगा, minus of log of ten, right, और बेस टेन यानी कि ये माइनस वन हो गया हमारे पास, ठीक है। तो ये बन गया n into log of, अच्छा एक काम करते हैं यहाँ पे भी माइनस कॉमन ले लेते हैं, तो उठा के एक बाहर निकाल लेते हैं इसको, तो और आसान हो जाएगा, एक स्टेप और बचा लेते हैं हम। तो ये माइनस बाहर लिख दिया, तो यहाँ पे log of four base ten minus log of three base ten is less than equal to minus one हो गया। दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी। तो n is equal to greater than, यही कर देते हैं, Log of 4 base 10 minus log of 3 base 10 is greater than equal to 1. So obviously दिख गया आपको n is greater than equal to 1 over log of 4 base 10 minus log of 3 base 10, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो गया। अब देखो ये क्वेश्चन भी आप आराम से कर सकते थे अगर आपको बेसिक्स क्लियर थे, और ये क्वेश्चन पूछा गया जेई 2009 में। अब ये आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है, जरा इसको करिएगा, आराम से करिएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैं आपको ऑप्शन इसका सही करेक्ट आंसर बता देता हूँ, वो ऑप्शन है बी। इसको करिएगा, कोई दिक्कत आए तो आप ऑफ कोर्स मुझसे पूछ सकते हैं। अब ये बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है, a drunkard takes a step forward और बैकवर्ड्स, मतलब शराब पिए हुए बंदा या तो एक स्टेप आगे जाता है या एक स्टेप पीछे जाता है, ठीक है। The probability that he takes a step forward is 0.4। अगर फॉरवर्ड जाने की प्रोबेबिलिटी 0.4 हो तो बैक आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, 0.6 है ना। फॉरवर्ड जाने की प्रोबेबिलिटी यानी कि सक्सेस, तो मैं यहीं पे लिख लेता हूँ भाई, तो P जो होगा मेरा प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस हो जाएगा 0.4, तो probability of success is one by, uh, point four यानी कि फोर ओवर टेन, और Q यानी कि प्रोबेबिलिटी ऑफ फेलियर क्या हो जाएगी फिर हमारी सिक्स बाई टेन। ये तो आप क्लियर ही हो गया, ठीक है जी। अब ये कह रहे हैं कि find the probability that at the end of 11 steps he is one step away from the starting position. 11 step लिए यानी कि n is equal to 11 है इसमें। आज कह रहा है कि he is one step away from the starting position, one step away कह रहा है, फॉरवर्ड या बैकवर्ड नहीं कह रहा। इसका मतलब ये हो गया कि ये भी हो सकता है कि वो फॉरवर्ड गया हो वन स्टेप, या नेट में एक स्टेप आगे पहुँच पाया हो, या नेट में एक स्टेप पीछे आ गया हो। तो अब नेट में एक स्टेप आगे जाने का मतलब ये है कि प्रोबेबिलिटी ऑफ वन स्टेप आगे पहुँचा, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी कि भाई उसने 6 स्टेप फॉरवर्ड लिए होंगे और 5 स्टेप बैकवर्ड लिए होंगे, तो एक नेट में एक स्टेप आगे गया। या अगर वो एक स्टेप पीछे आ गया तो इसका मतलब 5 स्टेप फॉरवर्ड लिए होंगे और 6 स्टेप जो है उसने बैकवर्ड लिए होंगे। तो बस अब Binomial Distribution लगा दो इन दोनों पार्ट्स में, तो क्या आएगा 11 C six, six step forward जाने की probability four by ten to the power six and six by ten to the power four.
plus eleven C five forward जाने की probability four by five, sorry four by ten है, फोर बाई टेन और उसकी पावर आ जाएगी फाइव, और तो ये सॉरी यहाँ पे पावर फाइव होना चाहिए, ये फाइव होना चाहिए, टोटल इलेवन है ना, फोर बाई टेन फाइव और six by ten to the power six, ये आपका आंसर होगा। अच्छा, अब एक चीज देखो, इसको जब हम सॉल्व कर रहे होंगे तो अब हमें पता है कि N C R equal to N C N minus R होता है, तो इलेवन सी सिक्स और इलेवन सी फाइव जो है ना वो दोनों एक ही हैं, तो इसका मतलब मैं दोनों को इलेवन सी सिक्स लिख लूं तो बात वहीं पड़ने वाली है, है ना। तो इलेवन सी सिक्स और ऊपर आ जाएगा हमारे पास इसको फोर बाई टेन। अच्छा एक काम किया जाए भाई, ये वन बाई टेन की पावर सिक्स तो पहले ही आ रखा है बाहर, है ना, तो one by ten to the power eleven, right, ये तो ये आई हर एक में ही है, सिक्स इलेवन है। और यहाँ से और क्या कॉमन लिख सकते हैं, फोर की पावर सिक्स है, यहाँ पे फोर की पावर फाइव है, तो फोर की पावर फाइव बाहर ले लेते हैं, तो ये आ जाएगा फोर की power five into six to the power five बाहर आ गया, तो अंदर जो बचा वो बचा एक फोर और एक बचा सिक्स। तो इसको हम फर्दर सॉल्व कर लेंगे, वो अब आप कर लोगे, I don't think you need me for that. तो ये है आपका बेसिकली Binomial Distribution। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि भाई कितना कितना आसान है ये।